नमश्कार, Dr. Monika Agrawal from Yoga Healthcare Center, आज हम बात करेंगे Know Your Food Series में Almonds, अलमंट जो बदाम जैसे कहा गया है, बदाम जिसके शेप होती है, वो उनी के लिए बहुत effective होते हैं, तो लिटरली वो बिल्कुल सही बात कही गई है, कि बदाम जैसे हमारी आखों के लिए, कहा जाता है, कि बदा इस लोग बदाम का काजल बना कर भी उस करते हैं, बदाम को बिगा कर और रेगुलर देने से बचों की आई हेल्थ के लिए, ब्रेन हेल्थ के लिए बहुत effective है, बड़े भी इसे रेगुलर वे में अगर बदाम को बिगा कर चार से पांच बदाम रेगुलर आप, अगर रे बहुत effective है तो और एक ही और मेयावर पढ़ रही थी कि जैसे उसमें C-reactive protein जो body में inflammation को बताता है हमारे liver का जो test होता है आजकल कोई में बहुत common हो गया है CRP का level तो CRP level को भी कम करने में जो भीगेवे almonds है वो बहुत effective है तो आप उन्हें regular use कीजिए कुशिश कीजिए पांच से साथ बदामी regular ले ये बाता को कम करते हैं लेकिन थोड़ा सक इसकी hot potency है तो प्रिता को aggravate करते हैं तो आप इनको क्या कीजिए कि राट बर्ड या तो six to eight hours बिगो कर नॉर्मल पानी में काज के बोल में बिगो कर फिर इस्तमाल करें ताकि प्रिता को शांत करें और एक और important चीजिए से हमेशा छील कर खाएं छील कर खाने से क्या होगा कि जो इसका जो जो चिलके के अंदर प्रोटीन होता है वो हमारे बॉड़ी में कुछ एप्जॉप्शिन में कई बार बादा डालता है डाइजिस्टर जिनका बहुत ज़्यादा वीक है उन्हें कहा गया है कि वो चील करी बदाम खाएं छिलके सेट नहीं खाएं प्योंकि कुछ लोग चीलके सेट खा सकते हैं लिकिन जिनका डाइजिस्टर सिस्टम बहुत ज़्यादा वीक है वो हमेशा उसे चील करी खाएं और कुछ लोग जिसे बदाम के लिए हम क्या जाता है बच्चों की आई के लिए सौंफ बदाम और मिश्री इन तीनों को बराबर कॉंटिटी में हम पीस कर उन्हें आम मेंबरी दिमाग के साब से आपको लग रहा है कि बहुत जल्दी माइग्रेन, सिर्मेदर्द, टैंशन एडिक रहता है तो उनको नस्य के देते हैं कि जिसो अल्मड रॉप का अल्मड जो ओल आता है लिए उसको आपन का साहत में लीजिए और अपनी थर्ड रिंग फिंगर के लिए बहुत एफेक्टिव है तो नसी के रूप में भी काम आता है और मेमरी के रूप में की एक चमच अल्मड ऑई अम रात को सोते दाइं दूद में दें बच्चों को गाय के दूद में अच्छे से उसको मिक्स करके उसको अच्छे से बच्चों को रेगुलर आप रात को भिगो के रखिए पाथ से साथ बदा में एक काज के बोल में और उसके बाद सुबह उसे चील कर खाली पेट खाएं जब आप ब्रिकवार्स दे रहें तो उससे पहले ही सुप्ट आलमेंट्स अपने पाथ से साथ चील कर अच्छे से उसे चबा-चबा के खाई पिर जो भी आप मील अपना ब्रिकवार्स ले रहे हैं वह आप उसे कंटिन्यू कर सकते हैं यह बहुत इफेक्टिव हैं लेकिन पाथ से साथ बदा में खाएं हां और कुछ लोग रोस्ट करके खाते हैं तो यह कहूंगे कि रोस्ट करके जिसे आप जो गी में रोस्ट करके दिखाते हैं तो वो प्रेग्नेट लीडीज के लिए या पोस्ट डिलिवरी के लिए या बच्चों के लिए बहुत इफेक्टिव हैं लेकिन बड़े उस रूप में नहीं उसे बिगा कर खाएं तो वो ज्यादा इफेक्टिव रहेगा थैंक्यू